नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPTET की, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे डीएलएड की, फिर हम लोग बात करेंगे एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की और लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं रीट परीक्षा की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है UPTET 2021 एक और नोटिस जारी। कल UPTET का जो शासनादेश है वो जारी हो गया, जिसमें पूरा परीक्षा का कार्यक्रम है वो बताया गया था कि किस तारीख को जो है नोटिफिकेशन जारी होगा, किस तारीख से आवेदन शुरू होंगे, परीक्षा कब होगी, परिणाम कब जारी होगा, उत्तर कुंजी कब जारी होगी। और उसी के क्रम में आज फिर से एक नोटिस जारी हुई है जिसमें सभी संबंधित जितने जिलाधिकारी हैं, जितने पुलिस के कर्मचारी हैं, उनको बताया गया है कि परीक्षा जो है वो 28 तारीख को होगी और इसकी जो तैयारियां हैं वो भी शुरू कर, कर दी गई हैं। परीक्षा केंद्रों को लेकर के जो है वो काम शुरू हो गया है। ये देखिए लिखा, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज, सेवा में समस्त जिलाधिकारी उत्तर प्रदेश, समस्त पुलिस अधीक्षक, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक उत्तर प्रदेश, राज्य सूचना अधिकारी NICT state unit Uttar Pradesh Lucknow, समस्त जिला विद्यालय निरीक्षक। और ये डेट पड़ी हुई है 28 तारीख की। लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2021 के आयोजन परीक्षा कार्यक्रम समय सारणी प्रेषण के संबंध में, और ये जो इसके साथ में जो शासनादेश है वो भी लगाया गया है और भेजा गया है। इसमें लिखा है कि उपयुक्त विषय शासनादेश संख्या लिखी हुई है, बेसिक शिक्षा अनुभाग 4 लखनऊ सत्ताईस सत्ताईस सितंबर 2021 का संदर्भ ग्रहण करने की कृपा करें, कष्ट करें, जिसके द्वारा उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 हेतु दिनांक 7 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाने तथा दिनांक 28 नवंबर 2021 को परीक्षा आयोजित कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020-21 आयोजन प्रदेश के समस्त जनपदों में जनपदीय समिति द्वारा निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर संपादित कराई जाएगी। तो इसमें एक खासियत ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता का जो आयोजन है समस्त जनपदों में होना है। एक चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई कि अब जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं उत्तर प्रदेश में, ज़्यादातर परीक्षाओं में उत्तर प्रदेश के सभी जिलों को परीक्षा केंद्र बनाया जाता है, चाहे वो पीईटी की परीक्षा में हम लोगों ने देखा और इसी तरीके से हम लोगों ने tgt की परीक्षा में भी देखा था। और यहाँ पर लिखा है प्रदेश के समस्त जनपदों में ये जो परीक्षा केंद्र होगा बनाए जाएंगे और शासन द्वारा निर्गत परीक्षा कार्यक्रम समय सारणी संलग्न करते हुए आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित है। और यहाँ पर ये डेट पड़ी हुई है, सचिव परीक्षा नियामक का सिग्नेचर है।
तो कुल मिलाकर के अब जो ये परीक्षा वो आपकी 28 तारीख को होगी। परीक्षा को लेकर के विद्यार्थियों में उत्सुकता इस बात की थी कि आखिरकार जल्दी से परीक्षा हो जाए तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो है विज्ञापन जारी हो। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के अभी भी बहुत ज़्यादा संदेह है कि भर्ती पूरी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। भर्ती भले ही पूरी ना हो पाए, लेकिन इतना तो तय है कि भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो जरूर जारी हो जाएगा और भर्ती की जो ऑफिशियल घोषणा है वो भी सरकार के द्वारा बहुत जल्द कर दी जाएगी। और पूरी पूरी उम्मीद है कि अगले महीने अक्टूबर लास्ट में या नवंबर के महीने में ही सरकार जो अध्यापक शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा होनी है सुपर टीईटी का, उसका विस्तृत कार्यक्रम जो है वो जारी कर सकती है। और सरकार अगर चाहेगी तो इसकी जो है परीक्षा भी करवा सकती है। अगर अगर चुनाव की अधिसूचना में थोड़ा सा देरी होती है या जनवरी लास्ट में अगर अधिसूचना लागू होती है तो इसकी सरकार परीक्षा भी करवा सकती है। ये सरकार की इच्छा शक्ति पर डिपेंड करता है और परिणाम भले ही वो बाद में जारी हो। इसलिए जितने भी विद्यार्थी हैं वो अब अपनी जो है वो पढ़ाई लिखाई में भी ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि भर्ती बहुत बड़ी है और ये मौका भी बहुत बड़ा है। अगली जो सूचना है वो डीएलएड की है। चूंकि आपको इस चैनल के माध्यम से सभी सूचनाएं दी जाती हैं, चाहे वो कितनी भी छोटी हो चाहे वो कितनी बड़ी हो, लेकिन अध्यापक अगर विद्यार्थियों के हितों से संबंधित कोई भी सूचना है तो सभी प्रदान की जाती हैं। ये देखिए पीएनपी से ये नोटिस भी जारी हुई है और ये है डीएलएड प्रशिक्षण बैच 2017। इन विद्यार्थियों का जो प्रमाण पत्र वो मिल जाएगा। इसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है कि चूंकि ये जो विद्यार्थी है कई बार धरना प्रदर्शन भी इन्होंने किया था और इनको जो है प्रमाण पत्र वितरण नहीं किया जा रहा था। लिखा है कि 2017 के समस्त सेमेस्टर की जो परीक्षाएं संपादित होने के उपरांत परीक्षा फल घोषित किया जा चुका है, जिनके अंकपत्र निर्धारित वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए थे। डीएलएड प्रशिक्षण 2017 उत्तीर्ण कर चुके प्रशिक्षुओं के प्रमाण पत्र वितरित किए जाने हैं। उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि संस्थान के किसी कर्मचारी को अधिकृत करते हुए डीएलएड प्रशिक्षण 2017 के प्रमाण पत्र अधो हस्ताक्षरित कार्यालय से प्राप्त करना सुनिश्चित करें। साथ ही प्रमाण पत्रों को संबंधित संस्थान के माध्यम से प्रशिक्षुओं को वितरित किए जाने हेतु प्रभावी कार्रवाई अपने स्तर से संपन्न कराना सुनिश्चित करें। और इन विद्यार्थियों को जो प्रमाण पत्र है वो अगले महीने यानी अक्टूबर से इन विद्यार्थियों को जो है प्रमाण पत्र मिलना शुरू हो जाएगा। अगली जो सूचना है वो है एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती। इसके बारे में मैंने कल भी आप लोगों को बताया था। एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती में बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं वो हाई कोर्ट चले गए थे और इन विद्यार्थियों की ये मांग थी कि 50% की जो अनिवार्यता रखी गई थी उस अनिवार्यता को सरकार हटा ले, क्योंकि इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट में पहले से ही कई ऑर्डर जारी हो चुके हैं। एनसीटीई ने भी कहा है कि अब अध्यापक भर्ती के लिए स्नातक में 50% नंबर होना जरूरी नहीं है, और लेकिन जो सरकार है उसने 50% की अनिवार्यता रखी थी। कल की बहस का ये ऑर्डर अपलोड कर दिया गया है, आज ही ये अपलोड हुआ है और सुनवाई कल हुई थी। ये देखिए यहाँ पर लिखा है कोड नंबर सैंतीस, रिट नंबर है अड़तालीस जीरो दो दो हज़ार इक्कीस और जिस बेंच में ये सुनवाई हो रही थी वो है कौशल जयेंद्र ठाकर और ऑनरेबल सुभाष चंद्र। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा है कि अब इस केस की जो सुनवाई है वो 30 तारीख को आगे की होगी, लेकिन अब इस सरकार से ये पूछा गया है, जो सरकार के वकील हैं, कि आपने जो नीरज कुमार एंड अदर एक विद्यार्थी थे नीरज कुमार राय, वो सुप्रीम कोर्ट गए थे और उनके पक्ष में सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया था कि 50% की जो अनिवार्यता है वो अब नहीं होगी एनसीटीई के अनुसार, और उस भर्ती में जो है इसकी अनिवार्यता हटाई गई थी। उस ऑर्डर का हवाला दिया गया है और उस ऑर्डर पर जवाब मांगा गया है कि आपने इन विद्यार्थियों को बाहर क्यों किया है। अब 30 तारीख के अंदर अंदर सरकार को जवाब देना है कि आखिरकार एनसीटीई के नियम को धता बताते हुए और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की अवहेलना करते हुए आपने जो ये विद्यार्थी हैं 50% कम वाले, इन विद्यार्थियों को बाहर कैसे रखा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि Neeraj Kumar and other versus state of UP and others and petitioner can be permitted to apply as it appears that prima facie the amendment rules are violative of article 14 16, जो समानता का अधिकार होता है उसकी अवहेलना हो रही है। यहाँ पर लिखा है constitute of India and also against the mandate of the Supreme Court, Supreme Court के खिलाफ भी है। तो ये विद्यार्थियों का कहना है और ये 27 तारीख का ऑर्डर है। तो मामला काफ़ी सीरियस है, काफ़ी गंभीर है, इसमें कुछ भी हो सकता है। तो देखने वाली बात है कि राज्य सरकार आखिरकार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ कैसे जा सकती है। फिलहाल मेरा काम है आप लोगों को अपडेट देना और ये हो गई एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की अपडेट। इसके बाद में हम लोग बात करेंगे रीट परीक्षा पर 13 सरकारी कर्मचारियों पर गिरी गाज। रीट परीक्षा में जमकर के धांधली हुई थी। आज शिक्षा मंत्री का जो है शव यात्रा भी निकाला वहां के लोगों ने और गली गली में सड़कों पर आज विद्यार्थियों ने प्रदर्शन किया और 30 तारीख को तो बड़ा प्रदर्शन होना ही है। इसके संबंध में जो वहाँ के जो शिक्षा मंत्री हैं डोटासरा, उनका एक बयान आया है कि जो 13 सरकारी कर्मचारी हैं उनकी जो भूमिका है वो संदिग्ध पाई गई है, उनको फिलहाल अभी सस्पेंड किया गया है, बहुत जल्दी उनको बर्खास्त भी किया जा सकता है। कई परीक्षा केंद्रों में ऐलान हुआ है कि वहां दोबारा परीक्षा होगी, लेकिन विद्यार्थियों का कहना है कि परीक्षा जो है वो पूरी की पूरी परीक्षा दोबारा होनी चाहिए। लिखा है राजस्थान रीट परीक्षा नकल गिरोह में, में जिला शिक्षा अधिकारी की भूमिका भी संदिग्ध पाई गई है और 13 कर्मचारी निलंबित किए गए हैं। डोटासरा लिखा राजस्थान में इकतीस हजार शिक्षक भर्ती के लिए 26 सितंबर को रीट परीक्षा में शामिल नकल गिरोह के खिलाफ राज्य सरकार ने बड़ी कार्रवाई कर दी है। मामले में एक जिला शिक्षा अधिकारी और 13 कर्मचारियों को निलंबित किया गया है। और इन्होंने अभी एक ट्वीट भी किया है डोटासरा ने, गोविंद सिंह डोटासरा जो वहाँ शिक्षा मंत्री हैं, कि रीट परीक्षा में अब तक प्राप्त जानकारी के आधार पर शिक्षा विभाग के 13 कर्मचारियों की संदिग्ध भूमिका की सूचना मिली थी, जिन पर एक्शन लेते हुए 13 कर्मचारियों को निलंबित कर दिया है। अब आगे पुलिस जांच रिपोर्ट में दोष सिद्ध होने पर इनकी सरकारी सेवा से बर्खास्तगी भी होगी। बाकायदा इन कर्मचारियों के नाम भी जारी किए गए हैं। ये देखिए पूरी लिस्ट जारी की गई है, प्रकाश चौधरी, रमेश कुमार, रामनिवास बसवाना, ये पूरी की पूरी जो लिस्ट है वो भी इन्होंने अपने ट्वीट में लगाई है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।